Hello guys, मैं हूं N I B M S का स्टूडेंट और my YouTube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो गाइस फाइनली आप सभी नीट एस्पिरेंट के लिए एक बिगेस्ट ही गुड न्यूज़ है और उसी गुड न्यूज़ के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले गाइस। तो गाइस गुड न्यूज़ क्या है, इसके लिए जो आपको वीडियो जो है वो एंड तक देखना पड़ेगा। ओके गाइस, तो काफ़ी सारे जो Neet ug दो हज़ार इक्कीस के एस्पिरेंट है वो एग्ज़ाम डेट को लेकर और नीट जो एग्ज़ाम है वो एक साल में एक बार हो गया, दो बार होगी, इसको लेकर जो है वो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो होते हैं वो परेशान थे। तो गाइस आज उनकी जो परेशानी इस video में बिल्कुल दूर हो जाएगी, क्योंकि जो डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी निशंक है उन्होंने नीट दो हज़ार इक्कीस के एग्ज़ाम डेट को लेकर और नीट एग्ज़ाम जो है वो एक साल में एक बार कराएंगे या दो बार कराएंगे, इसके बारे में इन्होंने जो है कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया है और उसी के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या जो नीट के एग्ज़ाम है वो कब होगी और नीट एग्ज़ाम एक साल में एक ही बार होगी या दो बार होगी। ओके गाइस, तो वीडियो को इसलिए बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि जो ये वीडियो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ओके गाइस, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, वीडियो के एंड तक बने रहे।
हेलो गाइस, तो फाइनली आप सभी नीट एस्पिरेंट के लिए एक बिगेस्ट गुड न्यूज़ है गाइस, और उसी गुड न्यूज़ के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि आज जो है वो डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने नीट दो हज़ार इक्कीस के एग्ज़ाम डेट को लेकर और नीट की जो एग्ज़ाम है उसको एक साल में एक बार कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर दो बार कंडक्ट करवाया जाएगा, इसके बारे में जो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने इंडिया टीवी से बातचीत की है। तो देखते हैं कि उन्होंने बातचीत की टाइम पर उन्होंने नीट के एग्ज़ाम डेट को लेकर और एग्ज़ाम को एक बार कंडक्ट करवाएंगे या फिर दो बार कंडक्ट करवाएंगे, इसके बारे में उन्होंने क्या बोला है। ओके गाइस, तो इसी के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं गाइस। तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो गाइस आप जो ये न्यूज़ देख रहे हो ये इंडिया टीवी की न्यूज़ है। इसको इंडिया टीवी की इंडिया टीवी पर जाकर आप जो है इस न्यूज़ को आप रीड कर सकते हो। ओके गाइस, जो आप मैं आपके साथ जो मैं शेयर कर रहा हूँ ये इंडिया टीवी की न्यूज़ है। तो देखते हैं यहाँ पर जो डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी हैं उन्होंने क्या बोला है नीट दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम डेट को लेकर। तो यहाँ से यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो नीट के एस्पिरेंट है वो बेसब्री से आ, जो नीट के एग्ज़ाम डेट है उसके शेड्यूल का इंतज़ार कर रहे हैं और काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है वो सोशल मीडिया पर एग्ज़ाम को दो एक साल में दो बार कंडक्ट करने के लिए रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी से। ओके दोस्तों, उसके बाद में यहाँ पर जो इंडिया टीवी से बातचीत करते टाइम पर डॉक्टर जो रमेश पोखरियाल जी हैं उन्होंने यहाँ पर हिंट देते हुए बोला है कि possibility of conduct conducting the entrance test twice year, मतलब आपकी जो एग्ज़ाम है नीट की एग्ज़ाम है उसको एक साल में दो बार कंडक्ट करने की पॉसिबिलिटी यहाँ पर बन रही है। और यहाँ पर डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने संकेत भी दे दिया। और ये गाइस ये आप सबको पता है कि डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी यदि एक बार किसी चीज़ के बारे में संकेत दे देते हैं तो उसका जो है आप निन्यानवे परसेंट उस चीज़ को जो है कंफर्म मान के चल सकते हो। तो यहाँ पर डॉक्टर रमेश जी पोखरियाल जी ने सीधा सीधा संकेत दे दिया है कि आपकी जो नीट के एग्ज़ाम है वो एक साल में दो बार कंडक्ट करवाने की पॉसिबिलिटी है। तो मेरी तरफ से तो जो है आपके नीट की जो एग्ज़ाम है वो एक साल में दो बार कंडक्ट होने की संभावना जो है वो निन्यानवे परसेंट है मेरी तरफ से। तो आपको क्या लगता है, जो आपको लगता है वो मुझे आप कमेंट करके बताएं कि आपको जो लगता है कि एग्ज़ाम जो है वो एक बार ही कंडक्ट होगी या फिर दो बार कंडक्ट होगी। ओके गाइस, तो जैसा भी आपको लगता है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके गाइस, अब बात करते हैं कि जो नीट के एग्ज़ाम एग्ज़ाम है वो कब होगी। ओके गाइस, तो देखते हैं उसके बारे में जो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने क्या बोला है। ओके गाइस, तो यहाँ पर जो है देख सकते हो आप एग्ज़ाम डेट भी अनाउंस किया। तो यहाँ पर जो एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी निशंक ने बोला है कि जो मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो डेट है वो दस से पंद्रह दिन के बाद जो है अनाउंस की जा सकती है। ओके गाइस, तो यहाँ पर इन्होंने क्लियरली बोल दिया है कि जो आपकी नीट दो हज़ार इक्कीस की एग्ज़ाम डेट है वो दस से पंद्रह दिन के बाद ही जो है अनाउंस की जाएगी। ओके गाइस, और लास्ट ईयर के एग्ज़ाम जो नीट दो हज़ार बीस के जो एग्ज़ाम हुए थे वो तेरह सितंबर को हुए थे, और क्योंकि यहाँ पर ये दो बार पोस्टपोन्ड हुई थी कोविड नाइन्टीन की वजह से। ओके गाइस, तो और इसमें जो स्टूडेंट अपेयर हुए थे वो तेरह लाख छियासठ हज़ार अपेयर हुए थे, और इसमें जो क्वालिफाई स्टूडेंट की जो संख्या है वो है सात लाख इकहत्तर हज़ार पाँच सौ। ओके गाइस, तो ये भी जो है इंडिया टीवी ने यहाँ पर इंडिया टीवी से बातचीत करते टाइम पे जो है डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी ने ये बताया कि जो नीट दो हज़ार इक्कीस की एग्जाम डेट है वो दस से पंद्रह दिन के बाद ही अनाउंस की जाएगी। ओके गाइस, अब देखते हैं कि जो नीट की इस साल जो है दो बार होने की जो पॉसिबिलिटी है वो कितनी है। ओके गाइस, तो इसके बारे में जो है इंडिया टीवी ने क्या बोला है। ओके गाइस, तो वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को एंड तक देखते रहे। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर बोला है ट्वाइस ए ईयर क्या, तो यहाँ पर इंडिया टीवी ने बोला कि इन ऑल प्रोबेबिलिटी एस, मतलब यानी कि जितनी भी संभावनाएं वो पूरी संभावना बन रही है कि जो नीट की एग्ज़ाम है वो दो बारी कंडक्ट होगी। ओके गाइस, तो मैंने तो बोला है कि निन्यानवे परसेंट मेरी तरफ से निन्यानवे परसेंट आप मान के चल सकते हो आपकी जो नीट की एग्ज़ाम है वो दो बारी कंडक्ट होने वाली है एक साल में। ओके गाइस, आपको क्या लगता है, आपको जो भी लगता है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके गाइस, और यहाँ पर देख सकते हो जो गवर्नमेंट भी है वो भी इसके बारे में डिस्कस कर रही है कि नीट के एग्ज़ाम को जो है वो एक साल में दो बारी कंडक्ट करवाया जाए या फिर नहीं करवाया जाए। ओके गाइस, तो अभी तक तो इसका कोई मतलब कंफर्म तो नहीं है, लेकिन मेरी तरफ से जो है वो निन्यानवे परसेंट आप कंफर्म मान के चल सकते हो कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो एक साल में दो बारी होने वाली है। और दस से पंद्रह दिन के बाद जो है आपके एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर दी जाएगी। उसके बाद उसके बाद में जो है कंफर्म हो ही जाएगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो एक साल में एक बारी होगी या फिर दो बारी होगी। ओके दोस्तों, तो जब भी इसकी ऑफिशियल जो डेट है, एग्ज़ाम डेट अनाउंसमेंट होगी तो उसका जो अपडेट है आपको सब सबसे पहले हमारे चैनल पर मिल जाएगा। ओके गाइस, तो यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें।
और I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा दोस्तों। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और गाइस यदि इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आप डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके गाइस, तो आज के वीडियो में यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।